All right guys, India under 17 की टीम थाईलैंड अंडर 17 से Asian qualifiers में हार कर बाहर हो चुकी है और एक बार फिर साल 2024 में indianfootball फैंस को हार्ट ब्रेक का सामना करना पड़ा। लेकिन देखो पहले ही ना मैं दो तीन पॉइंट्स क्लियर कर देना चाहता हूं कि अभी देखो टीम की परफॉर्मेंस पर तो मैं बात करूंगा ही, जो ऑब्वियस सी बात है, हम अपनी ही गलती से बाहर हुए हैं और इसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन टाइटल और थंबनेल से समझ आ गया होगा जो ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया वाले मैच में हुआ ना भाई, देखो वैसे हमें कि दूसरों के रिजल्ट पर डिपेंड तो नहीं होना चाहिए, लेकिन जो भाई इन्होंने किया ना इसके ऊपर बात करनी बनती है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा इस चीज़ से रिलेशन था और जो इन्होंने किया है बहुत घटिया काम किया है। और तीसरी चीज़ जो ये हर बार हमारी ए I F F side बच के निकल जाती है ना ऐसे मामलों में से, जैसे वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में जब इंडिया बाहर हुई तो वो कतर वाली कंट्रोवर्सी ने पूरे माहौल को ही ऐसा कर दिया था कि ए I F F के ऊपर किसी की नज़र गई ही नहीं। और अब यहाँ पर हो सकता है ये इशू भी बड़ा बन जाएगा जो ये ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया में हुआ, तो इसकी वजह से ए I F F ने जो हमें प्रोमिसेस किए ना भाई, उसके ऊपर से नज़र नहीं हटनी चाहिए इस बार। और ये तीसरा पॉइंट मैं बस यही बोलूँगा इस वीडियो में, पता नहीं लेकिन इनका अलग से हिसाब जरूर होगा, ठीक है। और बाकी जो देखो क्लिप्स तुमने भी देख ली होगी ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया की, तो उसके ऊपर तुम्हारे क्या थॉट्स हैं वो तुम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। टीम की परफॉर्मेंस पर क्या थॉट्स हैं वो भी तुम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और साथ में भाई चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो भाई बड़ा अच्छा लगता है दिल को, ठीक है। अब देखो सबसे पहले, सबसे पहले मैं उस इंसिडेंट के ऊपर ही बात करूंगा, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडोनेशिया वाला मैच। भाई देखो बात ऐसी है, हम बाहर हो गए थे टूर्नामेंट से और हम अपनी गलती से ही बाहर हुए थे, जो मैं यहाँ पर एग्री कर रहा हूं। लेकिन हमारे उस रिजल्ट के बाद जो हम थाईलैंड से हारे, वहां पर हमारे आगे दो सिनेरियो थे कि इंडिया को अगर अब क्वालिफाई करना है तो जापान को कतर को हराना पड़ेगा दो गोल के डिफरेंस से, जो जापान ने हरा दिया। जापान ने तो ज़्यादा ही गोल मार दिए जो हमारे फेवर में आया। लेकिन दूसरा सिनेरियो क्या था, ऑस्ट्रेलिया को इंडोनेशिया को हराना पड़ेगा सिर्फ एक गोल के डिफरेंस से, सिर्फ एक गोल के डिफरेंस से। और हुआ क्या मैच में भाई, मैं देख रहा था लाइव बैठ के वो मैच, हाफ टाइम तक सब ठीक था, जैसे उनको पता चला ना इंडिया हार गई, उन्होंने पता क्या किया सेकंड हाफ में, क्लिप देख ली होगी सबने, वो जो क्लिप में तुम्हें पाँच सेकंड के अंदर जो चीज़ें दिखी है ना, पूरे सेकंड हाफ के अंदर वो चीज़ें चली हैं, पूरे सेकंड हाफ के अंदर, मतलब पचास या पचपन मिनट के आसपास उन्होंने वो चीज़ शुरू कर दी थी ऑस्ट्रेलिया के डिफेंडर ने। ये भाई तुम अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हो, ये चार डिफेंडर बस आपस में बॉल इधर दे रहे हैं उधर दे रहे हैं, इधर दे रहे हैं उधर दे रहे हैं, भाई पूरे नब्बे मिनट इन्होंने बस ये किया है। पूरी इंडोनेशिया की टीम अपने हाफ में खड़ी हुई थी, वो बंदा वहां से एक भी हिला नहीं। और ये ऑस्ट्रेलिया के बाकी प्लेयर जो आगे थे ये भाई उबासियां मार रहे थे खड़े होकर। तो कौन देख रहा है और कौन एक्शन ले रहा है इसके ऊपर? एक्शन इसलिए नहीं ले सकता कोई क्योंकि रूल ये कहता है कि बॉल जब तक खेल रही है तब तक मैच चल रहा है, और वो कहते हैं कि भाई हम तो बॉल को तो मूवमेंट दिलवा ही रहे थे।
तो इस वजह से अब ये बच जाएंगे। और भाई एक्चुअल में क्या ये चीज़ें कहाँ गई इसमें, मतलब फेयर प्ले वाली स्पिरिट कहाँ है? नहीं है, कहीं भी नहीं है। और ऊपर से सबसे बड़ी बात देखो कि इंडोनेशिया के फैन आके हमारे indianfootball के इंस्टाग्राम पेज पर आके चौड़े हो रहे हैं भाई। इनको किस, ये किस बात में चौड़े हो रहे हैं? ये आके कमेंट कर रहे हैं कि कोई बात नहीं, इंडिया इस बार क्वालिफाई नहीं कर पाए, लेकिन आप अगली बार अच्छे कर जाओगे, इस बार आप डिजर्व नहीं करते थे। अबे तो भाई तुम कौन सा डिजर्व करते थे? तुम्हारी सालो ऑस्ट्रेलिया से बॉल छीनने में तो तुम्हारी फटके चार हो गई। और ऊपर से पता नहीं, ये पता है इनकी हाइपोक्रेसी क्या है। ये अभी वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में जो इनका सीन हुआ तब ये बावले हो गए कि हमारे साथ ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया। और अब जो खुद ये करा है इन्होंने, अब यहाँ पर आके हमारे कमेंट सेक्शन में हमें ही ज्ञान पेल रहे हैं। और ये मतलब क्यों है इनमें इतनी हवाबाजी क्यों है? क्या मत, मतलब क्या टीम है इनकी? ये नेदरलैंड नीदरलैंड पता नहीं कहाँ कहाँ से प्लेयर लेकर आके उसके बाद चौड़े हो रहे हैं कि हमारी इंडोनेशिया ऐसी हो गया। भाई मतलब सीरियसली वर्ल्ड कप क्वालिफायर में तब भी इनसे घंटा कुछ नहीं उखड़ रहा है। और मैं बता रहा हूँ इनके जो इंडोनेशिया के खुद के नेचुरल प्लेयर्स हैं ना, उस टीम को एक बार हमारी इस इंडिया की खराब फॉर्म वाली टीम के आगे लिया भाई इनको चार बार उछाल के छोड़ देगी, मैं कह रहा हूँ तुम्हें, ठीक है। तो ये चीज़ें सही नहीं थी। और जो ये इंसिडेंट हुआ सबसे शेमफुल इंसिडेंट था ये। अगर कोई और टीम कर देती ना, पता नहीं मतलब क्यों किया ये मेरी समझ से बाहर है। और इसमें एएफसी के ऊपर ही आप कहना चाहोगे कि भाई ये जो मैचेस इतने अलग अलग टाइमिंग्स पर चल रहे थे ना, तो साले जो लास्ट सबसे लास्ट टाइमिंग पर मैच खेल रही है जैसे कि इंडोनेशिया ऑस्ट्रेलिया, इनको तो रिजल्ट पता चल गया कि वहाँ पर क्या हुआ, तो इन्होंने भी बस ड्रॉ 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 करके खेल दिया, आपस में बॉल चला दी, खत्म मैच। तो ये चीज़ें ना करके अगर शायद सारे मैचेस को एक टाइमिंग पर चला दिया जाता तो कुछ हो सकता था। लेकिन अब भाई मैच ये बाहर अलग अलग कंट्री में हो रहा है तो इसमें अब पता नहीं भाई, लेकिन जो इन्होंने किया ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया ने, बहुत बेकार चीज़ थी। अब देखो अगर मैं टीम की परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ ना, अपनी इंडिया की टीम की, हाफ टाइम तक सब ठीक था, हम दो एक से लीड कर रहे थे मैच को, लेकिन हाफ टाइम के बाद की हमारी टीम की जो अप्रोच थी, सारा सिस्टम ही वहीं से खराब हो गया। मतलब हम ठीक है, एक बात मेरे को समझ आती है भाई, देखो हम प्लेयर्स को ज़्यादा क्रिटिसाइज नहीं कर सकते क्योंकि पाँच दिन के अंदर तीन मैच पूरे फुल नब्बे मिनट तक खेल लेना, उसके बाद और वो भी इतनी हाई इंटेंसिटी पर खेलना, स्पेशली ये जो थाईलैंड वाला मैच था इसकी तो इंटेंसिटी भाई इतनी ज़्यादा थी। यहाँ पर आप देखो प्लेयर्स को कुछ नहीं बोल सकते, लेकिन आप यहाँ पर ये जरूर कह सकते हो कि जो कोच के टैक्टिक्स थे सेकंड हाफ के अंदर वो इतने ज़्यादा ओवर डिफेंसिव हो गए थे कि उसके बावजूद, इतने ओवर डिफेंस पर जाने के बावजूद थाईलैंड की टीम अटैक पर अटैक बनाई जा रही थी और दो गोल मार भी दिए उन्होंने आगे से। तो भाई ये तो यार देखो सिंपल सी बात है, एक गोल की लीड football में कभी भी सेफ नहीं होती है, एक गोल तो कहीं से भी निकल जाता है। और वो तो थाईलैंड थी, वो अपने होम ग्राउंड पर अपने ही फैंस के सामने खेल रहे हैं भाई, तो उनको तो ग्रुप टॉपर बनना ही था। और मेरे को इतना भी नहीं समझ आया जब मैच दो दो पर ड्रॉ हो ही रहा था तो भाई तुम भी ये वाला काम कर लेते जो ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया कर रहे थे, चार पॉइंट के साथ, फिर हमें दूसरों के रिजल्ट से घंटा फर्क नहीं पड़ता, हम भी क्वालिफाई कर जाते एशियन कप में। देखो थोड़ा तो दिख भी रहा था कि प्लेयर्स भाई एग्जॉस्टेड हो चुके थे, बिल्कुल थक चुके थे।
और इसमें भाई देखो कोई मैं कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि पाँच दिन के अंदर तीन मैच हाई इंटेंसिटी पर खेलने ना भाई बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये तो एएफसी को सोचना चाहिए। मतलब एक मैच आज हो रहा है, सिर्फ अगले दिन का ही टाइम है, परसों फिर मैच है। अरे भाई कम से कम एक दिन टीम को रेस्ट करने का और एक दिन ट्रेनिंग सेशन का तो दो। साला आज मैच हुआ, कल बंदा उठ के अभी यही सोच रहा रिकवरी क्या करूँ, अगले दिन फिर मैच है। तो यार ये कुछ चीज़ें हैं जहाँ पर मुझे ऐसा लगता है शायद एक दिन एक्स्ट्रा दे देना चाहिए टीम्स को, सिर्फ इंडिया के लिए नहीं भाई, हर टीम के लिए भाई, क्योंकि पाँच, सोचो यार पाँच दिन में तीन मैच, वो भी नब्बे नब्बे मिनट इतनी हाई इंटेंसिटी पर खेल लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, और वो भी इतनी यंग एज में। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं दिखाती हैं कि भाई हमारी देखो प्लेयर प्रॉमिसिंग है, इतना सबको पता है, प्लेयर प्रॉमिसिंग है, अच्छा खेल रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इतना बोलूँगा टैक्टिक्स जो सेकंड हाफ के अंदर स्पेशली यूज़ किए गए उसकी वजह से कहीं ना कहीं हमें ये एशियन कप का जो स्पोर्ट है वो हमें लूज़ करना पड़ा। तो ऑल राइट गाइज यार आज की वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों के क्या थॉट्स हैं मैच के ऊपर, इंडिया की परफॉर्मेंस के ऊपर, और ये जो इतना बेकार इंसिडेंट हुआ इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया वाले मैच में, इसके ऊपर आप लोगों के क्या थॉट्स हैं कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और साथ में भाई वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहे। तब तक मिलता है अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।